Hello friend, welcome to FRIENDS@PREPARATION YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में आप लोग पढ़ने वाले हो क्लास 6 की मैथ्स की बुक से चैप्टर 12 Ratio and Proportion। चैप्टर 12 से पहले मैंने आपको चैप्टर 11 तक सारी वीडियो अपलोड कर दी है। उम्मीद है आपने वो वीडियो जरूर देखी होगी। इससे पहले आपने लास्ट वीडियो जो हम लोग आपने देखी होगी वो 11.5 एक्सरसाइज जो कि अलजेब्रा चैप्टर मैंने करवाया था उसका सेकंड पार्ट जरूर देखा होगा। तो चलो फिर अब स्टार्ट कर लेते हैं 12 चैप्टर। और 12 चैप्टर का ये है फर्स्ट एक्सरसाइज, और फर्स्ट एक्सरसाइज का मैं करवा रहा हूं आपको ये फर्स्ट पार्ट, यानी आप जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1 से मैं स्टार्ट करने वाला हूं ये एक्सरसाइज। तो जैसे ये चैप्टर है जिसका टाइटल आपने देख लिया Ration and Proportion, यानी इसके अंदर हम लोग Ratio को जानेंगे और Ratio के अलावा हम लोग जानने वाले हैं Proportion के बारे में। ठीक है, इन दोनों की कैलकुलेशन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएंगे उसे हम सॉल्व करने वाले हैं। तो आपकी स्क्रीन पर है ये क्वेश्चन नंबर 1। पहले इसके कॉन्सेप्ट को समझते हैं इसमें है क्या, और उसके बाद इसको सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, these are 20 girls and 15 boys in a class. एक क्लास है, जैसे आप लोग क्लास 6 में पढ़ते हो उसी तरह से एक क्लास है जिसके अंदर जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है उसके बारे में इंफॉर्मेशन गिवन है कि नंबर ऑफ गर्ल्स की बात करें तो 20 गर्ल्स हैं इस क्लास के अंदर। अगर बॉयज की बात करें तो 15 बॉयज इस क्लास के अंदर है। ठीक है, अगर आप हिंदी मीडियम में पढ़ते हो तो आप देख सकते हो कि 20 लड़कियां हैं और 15 लड़के हैं। ठीक है, और आपके लिए ये क्वेश्चन जो है इसके अंदर 2 पार्ट्स में आपके क्वेश्चन डिवाइड है। फर्स्ट पार्ट में आपसे पूछा जा रहा है what is the ratio of number of girls to the number of boys, यानी आपको गर्ल्स और बॉयज के बीच में जो Ratio आएगा ये कैलकुलेट करना है। Ratio को हम लोग हिंदी में बोलते हैं अनुपात, यानी कि आपको क्या करना है इसके अंदर अनुपात निकालना है लड़कों और लड़कियों की संख्याओं के बीच में। तो देखो सबसे पहले लड़कियों के बारे में यानी गर्ल्स के बारे में डिस्कस किया गया है क्वेश्चन के अंदर, तो गर्ल्स का नंबर पहले आएगा और बॉयज का नंबर बाद में आया हुआ है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो उसी के अकॉर्डिंग हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो चलो क्वेश्चन नोट कर लो वीडियो पॉज करके, और उसके बाद चलो अब इसका सोल्यूशन कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि जो भी क्वेश्चन है उस क्वेश्चन का नंबर डालना है अपने सोल्यूशन में, कि सोल्यूशन नंबर 1, ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं और फर्स्ट क्वेश्चन का मैं करवा रहा हूं आपको ये फर्स्ट पार्ट, तो मैं क्या करूंगा यहाँ ए लिख दूंगा यहाँ पे। ठीक है, हो गया। अच्छा, उसके बाद नंबर ऑफ बॉयज की बात करें तो नंबर ऑफ बॉयज आपके पास जितने हैं वो लिख सकते हो, और उसके बाद नंबर ऑफ गर्ल्स जितने भी हैं वो आप लिख सकते हो क्वेश्चन में। ठीक है, तो नंबर ऑफ बॉयज की बात करें तो 15 है, गर्ल्स की बात करें 20 है। अच्छा, अब आपको Ratio जो कैलकुलेट करना है उसमें देखो गर्ल्स पहले है, तो जब भी हम Ratio निकालेंगे तो गर्ल्स का जो नंबर है वो पहले लिखेंगे, बॉयज का नंबर है उसे बाद में लिखेंगे, कुछ इस तरह से। तो हम लिखेंगे यहाँ पे सोल्यूशन में कि Ratio, Ratio between girls and boys, क्योंकि गर्ल्स क्वेश्चन में पहले था इसलिए मैंने गर्ल पहले लिखा है, एंड बॉय।
तो अब यहाँ पे नंबर ऑफ गर्ल्स आपके पास कितनी है क्लास के अंदर, 20 है, तो इस 20 को ऊपर लिखोगे और नंबर ऑफ बॉयज कितने हैं, 15 है, तो 15 को नीचे लिखोगे। अब देख लो भी किसी अगर टेबल से दोनों नंबर डिवाइड हो जा रहा है तो आप इसे डिवाइड करके इसे फाइनल आंसर निकाल सकते हो। तो अगर आप ध्यान से देखोगे 5 के टेबल से दोनों डिवाइड हो जाते हैं, 5 3 जा 15 और 5 4 जा 20, यानी अब आपके पास क्या आया, 4/3 आ गया। फर्दर और देख लो, अगर डिवाइड होता है तो ठीक है, नहीं होता है तो कोई बात नहीं। तो आपके पास जो 4/3 आया है, इट मीन्स आपका ये जो Ratio हो जाएगा 4:3 हो जाएगा। और ये जो 2 डॉट मैंने यूज किया है यहाँ पे, ये Ratio का साइन है, ठीक है। जब भी हमें Ratio लिखना होता है मैथ्स में नंबर के फॉर्म में, तो हम लोग क्या करते हैं, बीच में 2 डॉट 2 बिंदी देख सकते हो, इस तरह से लगा लेते हैं। तो इस तरह से आपका जो आंसर आ गया 4:3 आ गया। देखो गर्ल्स क्वेश्चन में पहले था, जब क्वेश्चन पूछा गया ए पार्ट के अंदर, तो मैंने नंबर ऑफ गर्ल्स को पहले लिखा और नंबर ऑफ बॉयज बाद में था तो इसे बाद में लिखा। इस चीज का ध्यान रखना है आपको कि जो भी क्वेश्चन में पहले दिया जाए उसे पहले लिखना है और जो बाद में दिया जा रहा है वो बाद में लिखना है। तो इसी के अकॉर्डिंग मैंने जो सॉल्व किया कि नंबर ऑफ बॉयज ऊपर लिख दिया और number, sorry, number of girls ऊपर लिख दिया, नंबर ऑफ बॉयज नीचे लिख दिया है, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद अब हम लोग करते हैं इसका सेकंड पार्ट, यानी इसी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 का, तो आप लिख लोगे सोल्यूशन 1 और इसका सेकंड पार्ट यानी बी पार्ट करते हैं। तो बी पार्ट में भी हमें Ratio ही कैलकुलेट करना है और देखते हैं किस किस के बीच में। तो यहां आपसे बोला जा रहा है what is the ratio of number of girls to the to the total number of student, यानी अब जो आपको Ratio कैलकुलेट करना है नंबर ऑफ गर्ल्स और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट के बीच में। तो आप यहाँ पे टोटल कैलकुलेट कर सकते हो प्लस करके, नंबर ऑफ गर्ल्स गिवन है, नंबर ऑफ बॉयज गिवन है, तो टोटल कैलकुलेट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो ऐसा करते हैं हम लोग यहाँ टोटल कैलकुलेट करते हैं पहले। तो टोटल स्टूडेंट की अगर मैं बात करूं तो पहले मैं लिखूंगा टोटल स्टूडेंट, ठीक है, ये लिख लिया मैंने। अब इसके लिए मुझे क्या करना होगा, 15 और 20 दोनों को प्लस करना होगा और मेरे पास आंसर क्या आएगा, 35 आएगा। अच्छा, नंबर ऑफ गर्ल्स की बात करें तो वो ऑलरेडी आपके पास है, ठीक है, तो आप चाहो तो दोबारा लिख सकते हो कि number of girls is equal to कितने, 20 है। अब इस क्वेश्चन में जो Ratio आपसे पूछा गया उसकी, उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग सॉल्व करेंगे कि ratio between, ratio between number of girls and total number of student, total number of student, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट आपके पास 35 आ गया है और नंबर ऑफ गर्ल्स की बात करें 20 है, तो उसी के अकॉर्डिंग क्योंकि गर्ल्स का नेम पहले ही क्वेश्चन में है तो 20 तो मैं ऊपर लिख लूंगा और टोटल नीचे आएगा क्योंकि ये बाद में है, ठीक है, तो ये 35 नीचे लिख लिया। अब इसके बाद आपने करना क्या है, इसको सिंप्लीफाई कर लेना है कि किसी टेबल से अगर ये डिवाइड हो जाते हैं तो डिवाइड करके अपना आंसर निकाल सकते हो। तो देखो 5 के टेबल से दोनों डिवाइड हो जाएगा, 5 7 जा 35 हो जाता है और 5 4 जा 20 हो जाता है, यानी आपके पास जो Ratio आ जाएगा 4:7 आपके पास Ratio आ जाएगा। ये 2 डॉट है, ये Ratio को रिप्रेजेंट करता है।
तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व कर सकते हो स्टेप बाय स्टेप चल करके, ठीक है। एक एक स्टेप फॉलो करना प्रॉपर इस तरह से करोगे तो आपको पूरे मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। चलो अब मूव कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन के बाद क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर टू में क्रिकेट फील्ड से रिलेटेड ये पिक्चर आपको यह दिखाई दे रहा है और कुछ क्वेश्चन है आपके पास जिसमें ए पार्ट और बी पार्ट बना हुआ है, ठीक है। पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं, समझते हैं क्वेश्चन क्या है, उसके अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन ये है, out of thirty students in in a class six like football, twelve like cricket, remaining like tennis. यानी इस क्लास में टोटल स्टूडेंट कितने हैं, पहले तो ये पता लग गया आपको टोटल कितने हैं, थर्टी है। ओके, देख सकते हो तीस विद्यार्थी, यानी कि टोटल जो छात्र हैं, टोटल स्टूडेंट हैं वो थर्टी हो गए आपके पास। अब जो क्रिकेट लाइक करने वाले कितने हैं वो आपके पास देखना है आपको, फुटबॉल लाइक करने वाले कितने हैं वो देखना है। तो सबसे पहले मैं फुटबॉल फुटबॉल के लिए एफ यूज कर ले रहा हूं। फुटबॉल लाइक करने वाले कितने हैं, सिक्स हैं। क्रिकेट लाइक करने वाले कितने हैं, ट्वेल्व है। क्रिकेट के लिए सी यूज कर लेता हूं, ठीक है, ये ट्वेल्व है। और जो रिमेनिंग है, रिमेनिंग जो बच गए वो टेनिस है, तो टेनिस वाले के लिए मैं टी यूज कर लेता हूं, ठीक है। तो टेनिस के लिए नंबर आपको गिवन नहीं है, आप लोग टोटल से माइनस करके निकाल सकते हो। कैसे कि भी थर्टी में से माइनस कर दो सिक्स और माइनस कर दो ट्वेल्व, तो आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। एटीन माइनस करोगे इन दोनों को तो आपके पास ये ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है। ये टी मीन्स यहाँ पे टेनिस है, टोटल नहीं है, टेनिस है। टोटल तो थर्टी है हमारे पास। और टेनिस के लिए हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट जो लाइक करते हैं फुटबॉल और नंबर ऑफ स्टूडेंट जो क्रिकेट लाइक करते हैं, इन दोनों इन दोनों को माइनस करोगे तो आपके पास से आंसर आ जाएगा जो कि ट्वेल्व हो जाएगा। अच्छा, अब आपके लिए क्वेश्चन ये है कि फाइंड द Ratio. जैसे इसमें बोला गया कि आपको Ratio फाइंड आउट करना है, तो सबसे पहले ए पार्ट की बात करते हैं। ए पार्ट में आपसे बोला जा रहा है कि number of student like football to the number of student like tennis, कि फुटबॉल और टेनिस के बीच में Ratio निकालो, कि जो बच्चे फुटबॉल पसंद करते हैं और जो बच्चे टेनिस पसंद करते हैं उनके बीच में Ratio निकालना है। तो सबसे पहले तो आपको ये नंबर ऑफ स्टूडेंट टेनिस जो पसंद करते हैं वो कैलकुलेट करना होगा, ठीक है। तो भाई यहाँ पे लिखोगे सोल्यूशन, और सोल्यूशन लिखने के बाद हम लोग सेकंड क्वेश्चन कर रहे हैं तो सेकंड लिख लेंगे, ए पार्ट कर रहे हैं ए लिख लेंगे। अच्छा, अब जैसे इंफॉर्मेशन हमारे पास है उस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग टोटल स्टूडेंट कितने हैं वो लिख लोगे, ठीक है। तो टोटल स्टूडेंट आपके पास है, टोटल स्टूडेंट आपके पास थर्टी है, ठीक है। अब number of number of student number of student like cricket, ठीक है, मैं क्रिकेट के बारे में पहले लिख लेता हूं। आप कहोगे सर क्रिकेट लिख लिया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आप लिख सकते हो number of student student like word रह गया है तो आप यहां पे लाइक लिख सकते हो, स्टूडेंट लाइक फुटबॉल, फुटबॉल वाले कितने हैं वो आप लिख सकते हो। अच्छा, फुटबॉल के बाद नेक्स्ट है number of student students like, जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है लाइक करते हैं, टेनिस लाइक करने वाले कितने हैं, ठीक है, तो टेनिस वाले जितने हैं वो लिख लोगे। तो देखो पहले मैं फुटबॉल और क्रिकेट का नंबर जो भी है क्वेश्चन में से नोट कर लेता हूं। तो फुटबॉल पसंद करने वाले तो छह बच्चे हैं, सिक्स स्टूडेंट हैं। अच्छा, क्रिकेट पसंद करने वाले कितने हैं, ट्वेल्व हैं। तो इस सिक्स और ट्वेल्व की हेल्प से हम लोग निकाल सकते हैं। तो क्रिकेट वाले तो ट्वेल्व थे और फुटबॉल वाले सिक्स थे। तो मुझे अगर टेनिस का निकालना हो तो मैं क्या करूंगा, टोटल में से इन दोनों को माइनस कर दूंगा, यानी कि थर्टी माइनस ट्वेल्व माइनस सिक्स, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। ठीक है, अच्छा अब जैसे क्वेश्चन में बोला गया Ratio कैलकुलेट करने के लिए, तो चलो Ratio कैलकुलेट करते हैं। Ratio बिटवीन, अब जिसके बीच में Ratio निकालना है वो एक बार देख लेते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमें Ratio निकालना है फुटबॉल और टेनिस के बीच में। ठीक है, तो आप लिख सकते हो Ratio बिटवीन, बिटवीन Ratio, एक मिनट दोबारा लिख लेता हूं, ratio between number of student, number of student like football and tennis. ठीक है, फुटबॉल एंड टेनिस, कि फुटबॉल और टेनिस जो बच्चे पसंद करते हैं उनके बीच का हमें Ratio फाइंड आउट करना है। ठीक है, जैसे क्वेश्चन में बोला था उसी के अकॉर्डिंग हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। पहले फुटबॉल है इसलिए फुटबॉल का नंबर ऊपर आ जाएगा, टेनिस बाद में है तो टेनिस का नंबर बाद में आ जाएगा। तो फुटबॉल पसंद करने वाले बच्चे कितने हैं, सिक्स हैं, टेनिस पसंद करने वाले कितने हैं, ट्वेल्व हैं। अब दोनों ही नंबर सिक्स के टेबल में आते हैं, तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी आपके पास जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा वन बाई टू, यानी आप ये बोल सकते हो वन इज टू टू का Ratio है फुटबॉल और टेनिस के बीच में। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग ये कैलकुलेट कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर ये सेकंड का फर्स्ट पार्ट बहुत इजीली आपका सॉल्व हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद यानी कि ये फर्स्ट पार्ट करने के बाद अब नेक्स्ट देखते हैं सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट में आपके लिए क्वेश्चन है कि number of student like cricket to the total number of student, cricket के बीच में और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट के बीच में आपको कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो मैं ऐसा करता हूं यहाँ पे इसे सॉल्व करवा रहा हूं इस पोर्शन में, जरा ध्यान से देखना। अच्छा, ऐसा करता हूं एक नई शीट ले लेते हैं, वहां पे ज्यादा अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो ये लो, सोल्यूशन लिख लिया मैंने। सोल्यूशन लिखने के बाद question number two, question number twelve नहीं है, टू है, टू लिख लिया, बी पार्ट है, बी लिख लिया। अच्छा, अब हम मुझे निकालना है ratio between, ratio between number of student like cricket, cricket to the total number student, to the total number of student. तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जितने हैं वो तो नीचे आ जाएंगे क्योंकि वो बाद में है, और नंबर ऑफ स्टूडेंट जो क्रिकेट पसंद करते हैं वो ऊपर आ जाएगा। तो क्रिकेट वाले कितने हैं एक बार वो देख लेते हैं, और टोटल वाले कितने हैं वो देख लेते हैं। तो क्रिकेट पसंद करने वाले जो बच्चे हैं वो हैं ट्वेल्व, और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं थर्टी है। तो थर्टी तो नीचे आ जाएगा, ट्वेल्व ऊपर आ जाएगा। तो आप लिख सकते हो ट्वेल्व बाई थर्टी, ठीक है, ट्वेल्व बाई थर्टी लिख सकते हो। अब यहाँ पे आप देखोगे ध्यान से दोनों ही नंबर सिक्स के टेबल में आते हैं, सिक्स टू जा ट्वेल्व हो जाता है, सिक्स फाइव जा थर्टी हो जाएगा। फर्दर ये डिवाइड नहीं हो रहे, तो आप लिख सकते हो टू इज टू फाइव अपना आंसर लिख सकते हो। यानी इस क्वेश्चन में क्या करना है हमें, जैसे क्वेश्चन दे रखा है उसमें जो इन्फॉर्मेशन है उसे यूज करना है Ratio कैलकुलेट करने के लिए, और जो भी चीज पहले दे रखी है उसे ऊपर लिखना है, और जो चीज बाद में बोली जा रही है उसे नीचे लिखना है, और फिर उसको सिंप्लीफाई करना है। हाँ, डेसिमल में डिवाइड आपको नहीं करना है, यानी कि आपको जो डिवाइड करना है तब तक करना है जब तक ये कंप्लीट डिवाइड होते रहे, डेसिमल में नहीं जाना है आपको, और ये आपका आंसर आ जाएगा।
अब नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपके पास ये डायग्राम है, इस डायग्राम को अच्छे से देख लो और इसके बेस पे आपके लिए क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और इसमें आपके पास ए बी सी ये तीन पार्ट्स बना दिए गए हैं, ठीक है। तो डायग्राम अगर आप ध्यान से देखो तो ये आपको रेक्टेंगल दिखाई दे रहा है, ये ट्राइंगल दिखाई दे रहा है, ये भी ट्राइंगल ही लग रहा है मुझे, ट्राइंगल स्क्वायर जैसा होगा, थोड़ा डायग्राम देख लेंगे। अच्छा, उसके बाद ये ये भी ट्राइंगल आपके पास, ये सर्कल है, सर्कल है, ट्राइंगल, ठीक है। जो भी ये इन्फॉर्मेशन है, इन्फॉर्मेशन हमारे पास हो गई। अब आपके लिए क्वेश्चन ये है, जैसे इसमें फर्स्ट पार्ट में बोला जा रहा है कि अगर देखोगे तो इसमें बोला जा रहा है see the figure and find the ratio, यानी कि आपको ये पिक्चर देख लेना है और पिक्चर देखने के बाद आपको Ratio फाइंड आउट करना है। ए पार्ट में आपसे बोला जा रहा है कि number of triangle to the number of circle, कि नंबर ऑफ ट्राइंगल आपको जितने दिख रहे हैं, ठीक है, वो काउंट कर लो, और उसके बाद नंबर ऑफ सर्कल आपको जितने दिखाई दे रहे हैं वो काउंट कर लो, ठीक है, और उनके बीच में उनके बीच में जो भी Ratio बनता है वो बताओ। ये बड़ा सा जो रेक्टेंगल है इसके अंदर जो आपको दिखाई दे रहे हैं, तो अगर मैं ट्राइंगल की बात करूं तो मुझे वन टू और ये थ्री, थ्री तो मुझे यहाँ पे ट्राइंगल दिखाई दे रहे हैं। सर्कल की बात करूं तो टू सर्कल मुझे दिखाई दे रहे हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग से सॉल्व करेंगे। पहले तो आप क्वेश्चन नोट कर लोगे अच्छे से, और क्वेश्चन नोट करने के बाद चाहो तो ये डायग्राम भी अच्छे से बना लो ताकि आपको क्लियर हो जाए, और उसके बाद ये जो सोल्यूशन लिखेंगे हम लोग, क्योंकि हम लोग अभी कर रहे हैं फर्स्ट पार्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड का, तो मैंने थर्ड का फर्स्ट पार्ट लिख दिया। अच्छा, अब जिसमें Ratio निकालने जैसे बोला गया है उसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे कि Ratio बिटवीन नंबर ऑफ, अब देखो जो पहले है उसको पहले लिखेंगे कि नंबर ऑफ ट्राइंगल पहले है तो नंबर ऑफ ट्राइंगल पहले लिखेंगे, नंबर ऑफ सर्कल बाद में है तो इसे बाद में लिखेंगे। इस चीज का आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे मिस्टेक होने के चांसेस रहते हैं कि नंबर ऑफ ट्राइंगल, देखो बार बार मैं इसको आपको दिखा रहा हूं कि ट्राइंगल पहले है तो ट्राइंगल पहले आएगा, सर्कल बाद में है तो सर्कल बाद में आएगा, ठीक है। तो मैं यहां लिख देता हूं कि ratio between number of triangle, number of triangle and number of circle, ठीक है, ये लिख लिया। अच्छा, अब आपने ट्राइंगल का अगर नंबर काउंट किया आप लोगों ने अभी इस पिक्चर को देख करके, तो आपको आइडिया हो गया ट्राइंगल तो आपके पास ये वन टू और ये थ्री, थ्री तो आपके पास ये ट्राइंगल है। अगर सर्कल की बात करें तो टू सर्कल है, तो ट्राइंगल आपके पास थ्री है तो थ्री हो जाएगा इसकी जगह, सर्कल आपके पास टू है टू हो जाएगा, यानी कि आप क्या लिख सकते हो थ्री बाई टू अपना आंसर लिख सकते हो, थ्री बाई टू हो गया। अब देखो थ्री बाई टू आपने लिख तो लिया, अब यहाँ पे ये डिवाइड किसी से भी नहीं हो रहा, अगर डिवाइड हो जाता तो मैं इसे डिवाइड करता, बट ये डिवाइड नहीं हो रहा है तो मैं क्या लिखूंगा थ्री इज टू टू, इनके बीच का Ratio हो गया, ठीक है। तो इसी तरह से आपने करना है कि आपको Ratio में से कन्वर्ट कर देना है इनके नंबर को। अच्छा, अब इसके बाद यानी कि थर्ड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट करने के बाद अब हम लोग कर लेते हैं इसका सेकंड पार्ट, ठीक है, यानी कि इसका बी पार्ट। तो आप सोल्यूशन लिखोगे, आप उसके बाद थर्ड का बी लिख दोगे और जैसे क्वेश्चन में बोला जा रहा है उसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करोगे। यहाँ आपके पास है number of square to all the figure inside, कि नंबर ऑफ स्क्वायर जितने हैं वो देख लो, और उसके बाद जितने भी फिगर हैं, टोटल फिगर हमारे पास कितने हैं, तो टोटल फिगर अगर मैं काउंट करूं इस पूरे डायग्राम के अंदर, मतलब इस बड़े से रेक्टेंगल के अंदर, तो वन टू थ्री 4 5 6 7 है, 7 टू टोटल, टोटल जो फिगर है वो हमारे पास हो गए, ठीक है। टोटल डायग्राम या टोटल फिगर बोले ये इतने सारे हो गए। अच्छा, उसके बाद अगर स्क्वायर की बात करो तो जो 6 नंबर में आपको दिख रहा है ये आपके लिए स्क्वायर है, यानी कि स्क्वायर का नंबर कितना है, 1 है। और टोटल फिगर या टोटल डायग्राम आपके पास कितने, टोटल डायग्राम आपने काउंट करें 7 है, तो आप लिख सकते हो वन इज टू सेवन। और इसको आंसर को कैसे लिखेंगे, कुछ इस तरह से कि ratio between, ratio between square and total figure, square and total figure. तो टोटल फिगर्स आपके पास 7 है और स्क्वायर कितने हैं आपके पास 1 है, तो 1 डिवाइड बाई 7 हो जाएगा। और Ratio आप लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो 1, ये 2 रह गया यहाँ पे, ये लो 2 लिख देते हैं, थ्री इज टू टू, ये लो, ये प्रीवियस क्वेश्चन का। अच्छा, अब ये आपके पास क्या हो गया, वन इज टू सेवन हो गया, ठीक है। प्रीवियस क्वेश्चन में आपका थ्री इज टू टू इसलिए आ रहा था, 3 तो आपके पास नंबर ऑफ ट्राइंगल थे, 2 इसलिए आपके पास आ रहा था सर्कल था। अब यहाँ पे देखोगे यहाँ आपके पास क्या है कि स्क्वायर आपके पास कितने, 1 स्क्वायर है, टोटल फिगर कितने, टोटल फिगर 7 है, तो मैं अपना आंसर क्या लिख सकता हूँ, वन इज टू सेवन अपना आंसर लिख सकता हूँ। तो इसी तरह से आपने क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप इसको सॉल्व करना है, प्रॉपर तरीके से लिखना है और फिर इसे Ratio में कन्वर्ट कर देना है, ठीक है। चलो अब इसके बाद ए और बी पार्ट तो हमने बहुत अच्छे से सॉल्व कर लिया, अब इसका सी पार्ट और देख लेते हैं। तो सी पार्ट में आपसे बोला जा रहा है कि number of circle to the, uh, all the figure inside, यानी कि सर्कल और टोटल फिगर के बीच में कैलकुलेट करना है। सर्कल आपके पास कितने, 1 और ये 2, 2 तो आपके पास सर्कल है और टोटल फिगर कितने, 7 है। तो इसके आंसर के लिए आप कुछ इस तरह से लिख सकते हो। पहले तो आप लिखोगे सोल्यूशन, ठीक है। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड लिख लिया, थर्ड के बाद इसका सी पार्ट कर रहे हो, सी लिख लिया। अब जिसके बीच में Ratio कैलकुलेट कर रहे हो वो लिखोगे कि Ratio, एक मिनट, अब लिख सकते हो कि ratio between circle and total figure, circle और टोटल फिगर के बीच में हम लोग क्या कर रहे हैं, Ratio निकाल रहे हैं, ठीक है। तो सर्कल तो आपके पास 2 है और टोटल फिगर कितने, 7 है, तो टू बाई सेवन हो जाएगा। और जब हम इसे Ratio में कन्वर्ट करेंगे तो हमारा आंसर क्या होगा, टू इज टू सेवन हो जाता है। अगर ये डिवाइड हो रहा होता तो हम इसे डिवाइड करते हैं, बट यहाँ पे ये डिवाइड हो ही नहीं रहा, तो हम लोग क्या कर लेंगे, टू बाई सेवन की को कन्वर्ट कर देंगे Ratio में और ये हो जाएगा टू इज टू सेवन। ध्यान रखना, सिंप्लीफाई अगर कर पाओगे तो जरूर करना सिंप्लीफाई, डेसिमल में आपको नहीं जाना है। तो फाइनली आपका आंसर क्या हो गया, टू इज टू सेवन आपका आंसर हो गया। आई होप आपको ये जो थर्ड क्वेश्चन है अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और भाई वीडियो पसंद आती है तो भाई सब कुछ कॉन्सेप्ट समझ में आता है तो वीडियो को लाइक जरूर किया करो, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 4 है। तो क्वेश्चन नंबर 4 आपकी स्क्रीन पर है, पहले एक बार क्वेश्चन को पढ़ते हैं, समझते हैं इस क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या जा रहा है और फिर उसी के अकॉर्डिंग फिर हम लोग इसे सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन ये है, distance travel by the Hamid and Akhtar In in hour are nine kilometre and twelve kilometre. यहाँ पे टू पर्सन है, फर्स्ट पर्सन जो है वो हामिद है, सेकंड पर्सन आपके पास क्या अख्तर है। इन दोनों ने एक डिस्टेंस ट्रेवल किया है। अगर हामिद की बात करें उसने नाइन किलोमीटर ट्रेवल किया है हामिद ने, अगर अख्तर की बात करें तो उसने ट्वेल्व किलोमीटर ट्रेवल किया है। और आपके लिए क्वेश्चन ये है, find the find the ratio of speed of a Hamid to the speed of Akhtar. यानी आपको हामिद का और अख्तर का इन दोनों का जो स्पीड है उसके बीच में आपको Ratio कैलकुलेट करना है। तो देखो वन आवर के अंदर जो हामिद ने डिस्टेंस ट्रेवल किया है, यानी कि हामिद की जो स्पीड है वो क्या हो गया, नाइन किलोमीटर पर आवर हो गई, ठीक है। अच्छा अख्तर की बात करें तो इसकी स्पीड कितनी होगी, ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर हो गई, ठीक है। और हमें क्या करना है, हमें कैलकुलेट करनी है, इसकी स्पीड को कैलकुलेट करना है, इनके बीच का Ratio कैलकुलेट करना है। तो पहले तो क्वेश्चन जो है एज इट इज लिख लोगे, और क्वेश्चन लिखने के बाद जो Ratio है यानी अनुपात इन दोनों के बीच में, गति के बीच में, यानी इन दोनों की स्पीड के बीच में जो भी अनुपात है उसे हम लोग निकाल लेंगे। तो क्वेश्चन अच्छे से नोट कर लो वीडियो पॉज करके, और उसके बाद देखो सोल्यूशन कैसे करेंगे। तो सबसे पहले तो भाई बहुत ईजी है, आपको सोल्यूशन लिखना है यहाँ पे, और जो भी क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है, फोर लिख देना है। फिर उसके बाद स्पीड लिखना है कि जो दोनों की जो स्पीड है, पहले स्पीड ऑफ हामिद लिख लेता हूं कि हामिद की जो भी स्पीड है पहले उसे नोट कर लेते हैं। तो हामिद की स्पीड आपके पास नाइन किलोमीटर, और ये कितनी देर का है, वन आवर का है, तो ये पर आवर, आर को इसे शॉर्ट में लिखते हैं एच आर, ठीक है। तो शॉर्ट में पर आवर के लिए ये एक डंडा करो, ये लाइन से ड्रॉ कर देते हैं। अच्छा अब बात करते हैं भाई स्पीड ऑफ अख्तर, तो आप लिखोगे स्पीड ऑफ अख्तर, ठीक है। तो अख्तर की स्पीड बात करें तो इसका 12 किलोमीटर पर आवर, यानी कि इसने वन किलो 12 किलोमीटर वन आवर के अंदर इसने कवर किया था। अब इन दोनों के बीच में अगर Ratio निकालना है तो ध्यान रखना है आपको कि कौन सी चीज आपको पहले बताई गई है। जौन सी चीज आपको पहले बताई है, जिसकी स्पीड पहले बताई है उसका ऊपर लिखोगे। जैसे हामिद का पहले है तो हामिद का ऊपर लिखोगे, अख्तर का भाई बाद में नाम है तो अख्तर की स्पीड को जो भी है उसे बाद में लिखोगे, यानी कि हामिद का नंबर ऊपर और हम और अख्तर का नंबर नीचे, और उसके बाद हम लोग इसे कैलकुलेट कर लेंगे। जरा देखो किस तरह से मैं इसे कैलकुलेट करता हूं। तो लिखूंगा ratio between speed of Hamid and Akhtar, ठीक है। तो यहां लिखोगे Ratio बिटवीन हामिद, एक मिनट दोबारा लिख लेते हैं, Ratio बिटवीन हामिद, या फिर लिख सकते हो ratio between Hamid speed and Akhtar speed, ठीक है। जो भी अख्तर का जो अख्तर का जो स्पीड है और हामिद का जो स्पीड है, इनके स्पीड के बीच का हमें क्या कैलकुलेट करना है, Ratio कैलकुलेट करना है। तो इस तरह लिखने के बाद, क्योंकि अब नंबर नाम जो है हामिद का नाम ऊपर है तो हामिद का नाम ऊपर लिख लेंगे, पहले नंबर लिख लेंगे, और अख्तर का नाम बाद में आया था तो इसे बाद में लिख लेंगे। अब आपके पास जो आंसर आ रहा है यहाँ पे नाइन बाई ट्वेल्व हो रहा है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखो नाइन और ट्वेल्व जो है ये दोनों ही थ्री के टेबल में आते हैं और इसे हम लोग सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो चलो पहले इसको सिंप्लीफाई करेंगे, अपना आंसर निकालेंगे तो उसके बाद में। तो जब आप इसे डिवाइड करोगे थ्री के टेबल से तो थ्री को टेबल को यूज करके अगर आप नाइन को डिवाइड करते हैं तो आपके पास थ्री आ जाता है। अगर आप थ्री के टेबल को यूज करके ट्वेल्व को डिवाइड करते हैं तो आपके पास फोर आ जाता है। यानी आप लिख सकते हो थ्री टू फोर लिख सकते हो, थ्री बाई फोर लिख सकते हो। अगर ये फर्दर डिवाइड होता है तो हम आगे भी करते हैं, बट ये डिवाइड यहीं तक होगा। तो इनके बीच का जो Ratio आ गया आपके पास, जब इसे Ratio में कन्वर्ट करोगे तो ये आपके पास थ्री टू फोर आंसर आ जाएगा। यानी हामिद का नाम पहले था, हामिद का स्पीड को ऊपर लिखेंगे और अख्तर का नाम बाद में था इसलिए इसके स्पीड को बाद में लिखेंगे। ठीक है, तो इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हो आंसर, जो कि हो गया आपके पास थ्री टू फोर हो गया। I hope आपको समझ में आ रहा है, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे होंगे। ठीक है, जो बच्चे नए हैं चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, ठीक है, उनको नहीं पता लग पा रहा है कि मैं वीडियो कब अपलोड करता हूं, तो प्लीज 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 तीन बार बोल रहा हूं अभी, ध्यान से सुनो, चैनल सब्सक्राइब कर लो FRIENDS@PREPARATION, और इसके साथ भी मेरा जो सेकंड चैनल है जो कि मेरे ही नाम से है, मिस्टर Krishna Shah, ये दोनों चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लो और साथ के साथ बेल आइकन और प्रेस करो ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। ठीक है, हाँ, और भी मेरा एक टेलीग्राम पे ग्रुप भी है, वहां चाहो तो आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम बिल्कुल वैसे ही जैसे व्हाट्सअप की तरह यूज करते हो वैसा एक ऐप है, उसमें मेरा ग्रुप है, मेरे नाम को सर्च करोगे, इस तरह से आईडी सर्च करोगे मिस्टर Krishna Shah लिखोगे आप ऐसे, तो आपके पास मेरा फोटो आ जाएगा, आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। ठीक है, वहां आप चाहो तो अपनी सारी बात रख सकते हो, मुझसे कम्युनिकेट कर सकते हो। अब देखो क्वेश्चन नंबर फाइव है आपकी स्क्रीन पर, जिसमें आपके पास fill in the blank type का एक क्वेश्चन है और इसे हमें सॉल्व करना है। इस क्वेश्चन में अगर ध्यान से देखो तो यहाँ पे आपके पास ये कुछ बॉक्स गिवन है और बॉक्स जो है ये ब्लैंक है, तो हमें क्या करना है, ये जो बॉक्स में मिसिंग नंबर है ये कैलकुलेट करना है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से, फाइंड द फॉलोइंग ब्लैंक, तो ये जो ब्लैंक है हमें ये फाइंड आउट करना है। और आपको ये भी बोला कि ये जो ब्लैंक वाले जो नंबर है, यानी जो फिफ्टीन बाई एटीन जो है, ये इस ब्लैंक बॉक्स डिवाइड बाई सिक्स, ये दोनों इक्वल है। इसी तरह से ये टेन डिवाइडेड बाय ये ब्लैंक बॉक्स, ये दोनों इक्वल है। और उसके बाद आपसे बोला जा रहा है कि ब्लैंक बॉक्स डिवाइड बाय थर्टी ये भी इक्वल है, यानी कि ये सारा का सारा आपके पास एक इक्वल इक्वेशन गिवन है। अब इसके बाद आप जो मिसिंग नंबर है इसे फाइंड आउट करो और फाइंड आउट करके इसे फिल कर दो। तो जब मिसिंग है तो हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों को इक्वल रख के क्रॉस मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल सकते हैं। कैसे, जरा ध्यान से देखो। पहले तो इस क्वेश्चन को अच्छे से नोट कर लो और नोट करने के बाद भी ऐसे मैं लिख लेता हूं, इसे सोल्यूशन लिख लेता हूं। सोल्यूशन लिखने के बाद, क्योंकि ये क्वेश्चन नंबर फाइव है, फाइव लिख लिया। अब उसके बाद वन बाई वन मैं क्या करूंगा, पहले एक एक करके कैलकुलेट करूंगा। तो पहले ये जो इक्वेशन टाइप का आपको गिवन है इसे लिख लेते हैं कि फिफ्टीन डिवाइडेड बाई एटीन, तो मैं लिख लेता हूं फिफ्टीन डिवाइड बाई एटीन, ओके। फिर नेक्स्ट इक्वल टू है और उसके बाद जो भी वैल्यू है उसको एज इट इज नोट कर लेंगे कि बॉक्स डिवाइड बाई सिक्स है। ठीक है भाई, ये लो बॉक्स बना दिया मैंने, डिवाइड बाई सिक्स लिख लिया। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास है जो भी नंबर है वो देख सकते हो टेन डिवाइड बाई बॉक्स है। ठीक है, तो मैं यहाँ करता हूँ टेन लिख लिया और डिवाइड बाई बॉक्स लिख लिया। बॉक्स में मिसिंग नंबर है तो चाहो तो इसके लिए आप वेरिएबल भी यूज कर सकते हो। अब यहाँ पे क्या है, बॉक्स डिवाइड बाई थर्टी है। ठीक है भाई, अब मैंने पूरा question as it is note कर लिया, बॉक्स डिवाइड बाई थर्टी। तो पहले मैं क्या करता हूँ, इस बॉक्स के लिए कैलकुलेट करता हूँ। अब ऐसे ध्यान नहीं रहेगा तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको एक्स फिल कर लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैं इसे x फिल कर लेता हूं, यहाँ y फिल कर लेता हूं, या z फिल कर लेता हूं, ताकि तीनों बॉक्स में मुझे डिफरेंस पता लगे कि कैसे कैसे मैं इसे कर रहा हूं। तो सबसे पहले तो मैं x की कैलकुलेशन कर रहा हूं, तो उसके लिए मैं लिखूंगा 15 divide by 18 that is equal to x divide by 6। x कैसे आया? क्योंकि भी हमने x को यहाँ फिल किया, ये जो मिसिंग प्लेस है उसकी जगह x रख दिया। अब इसको कैलकुलेट करने के लिए मैं क्या करूंगा, x को एक साइड रहने दूंगा, बाकी चीजों को सेकंड साइड लेके जाऊंगा। तो कुछ इस तरह से आपके पास हो जाएगा कि ये 15 डिवाइड बाय 18 जो है, 6 जो यहाँ पे डिवाइड में था या मल्टीप्लाई में आ जाएगा, ठीक है, और ये किसके इक्वल होगा, x के इक्वल होगा। अच्छा, अब हम लोग इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर देखोगे तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन हो गया। अच्छा, अब थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो गया, ठीक है। यानी कि आप ये कह सकते हो इसको सिंप्लीफाई करने के बाद फाइव को और वन को मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव आ गया, नीचे क्या बचा, वन बचा, तो वन लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, चाहो तो लिख भी सकते हो लेकिन इतने लिखने की जरूरत नहीं होती है। और ये किसके इक्वल आ गया, ये x के इक्वल आ गया। तो फर्दर आप लिख सकते हो this implies x is equal to five, यानी कि फर्स्ट बॉक्स के अंदर जो मिसिंग नंबर था ये आपने कैलकुलेट कर लिया, क्या आएगा यहाँ पे, फाइव आ जाएगा, ठीक है। बहुत ईजी था, बहुत आसानी से आप इसे कैलकुलेट कर सकते हो। अच्छा, अब उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट इस वाले y की कैलकुलेशन के लिए। तो y के लिए भी मैं क्या करूंगा, 15 डिवाइड बाय 18 लिख लूंगा और उसके बाद ये 10 डिवाइड बाय y लिख लेता हूं, क्योंकि मुझे y कैलकुलेट करना है तो y को एक साइड में रख दूंगा, बाकी चीजों को एक साइड शिफ्ट करूंगा। कैसे, जरा ध्यान से देखो भाई, y यहां डिवाइड में तो मैं इधर ऊपर ले आऊंगा, ठीक है। मैंने क्या किया, y जो इधर डिवाइड में था इसका साइड चेंज कर दिया, यानी नीचे था अब ये ऊपर आ गया। अब यहाँ पे जो आपके पास 10 था एज इट इज लिख लिया, ठीक है। अब 18 यहाँ पे डिवाइड में था तो इधर आके ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा, और 15 जो मल्टीप्लाई में ऊपर था उसे नीचे लिख दिया। दोबारा देख लो एक बार, y नीचे था, साइड चेंज किया तो ऊपर आ गया, 15 जो ऊपर था साइड चेंज किया मैंने तो नीचे आ गया, 10 जो नीचे डिवाइड में था अब ये क्या हुआ, ऊपर मल्टीप्लाई में आ गया। जब साइड चेंज करते हैं साइन चेंज हो जाता है। इस प्रॉपर्टी को यूज करके मैं इसे कर रहा हूं। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो 5 के टेबल में आप कह सकते हो दोनों डिवाइड हो जाएगा, फाइव टू जा टेन और ये फाइव थ्री जा फिफ्टीन होता है। अब इसे फर्दर डिवाइड कर सकते हो, थ्री वन जा थ्री और थ्री सिक्स जा एटीन, तो आपके पास क्या बचा, ये टू इंटू सिक्स हो गया, तो आप लिख सकते हो टू मल्टीप्लाई बाई सिक्स करोगे, नीचे वन है लिखने की जरूरत नहीं है, तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। यानी y की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, ट्वेल्व आ गई। ये कैलकुलेट कर लिया आपने। अच्छा, अब उसके बाद इसी तरह से आप z के लिए भी कैलकुलेशन करोगे, ठीक है। ये तो भाई x के लिए कैलकुलेशन किया था, y के लिए कैलकुलेशन किया था, अब हम लोग z के लिए कैलकुलेशन करते हैं। तो z के लिए भी मैं क्या करूंगा, 15 डिवाइड बाय 18 लिख लूंगा और किसके इक्वल लिखूंगा, z डिवाइड बाय 30 के इक्वल लिख लूंगा, ठीक है। अब मुझे z कैलकुलेट करना है तो z को इधर ही रहने दूंगा, बाकी चीजों का साइड चेंज कर दूंगा। तो 15 divide by 18 as it is है। अब जो 30 यहाँ डिवाइड में था इधर आके मल्टीप्लाई में हो जाएगा और ये किसके इक्वल है, z के इक्वल है, ठीक है। डिवाइड में था, साइड चेंज हुआ, मल्टीप्लाई में आ गया। अब इसके बाद हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई कर लेना है इसको, हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखो अब ये सिक्स के टेबल में सिक्स थ्री जा सिक्स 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 के टेबल से भी कर सकते हो और चाहो तो आप थ्री के टेबल से भी कर लेते हो। मैं डायरेक्ट सिक्स के टेबल से कर रहा हूँ। सिक्स थ्री जा एटीन और सिक्स फाइव से आपके पास क्या होता है, सिक्स फाइव जा थर्टी होता है, तो फाइव आ गया। अच्छा, अब ये थ्री वन जा थ्री हो गया आपके पास और थ्री फाइव जा कितना हो गया, फिफ्टी, थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो गया, ठीक है। यहाँ नीचे वन आ गया, ऊपर फाइव मल्टीप्लाई बाई फाइव होगा। एक बार लिख लेता हूँ, five multiply by five divide by one लिखने भी सकते हो नहीं भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी है। अच्छा, तो मैं अब, अब नेक्स्ट स्टेप में इसे हटा दूंगा, तो मेरे पास आंसर क्या आया, twenty five is equal to Z, ठीक है, ये आ गया है ना, twenty five is equal to Z। इसे आप फर्दर आप लिख सकते हो, यहाँ पे लिख देता हूं कि this implies z is equal to कितना हो जाएगा आपके पास, ट्वेंटी फाइव आ गया। यानी आपने तीनों आंसर कैलकुलेट कर लिए। x की वैल्यू आपके पास क्या आ गया, फाइव आ गया, जो फर्स्ट बॉक्स है यहाँ पे फाइव आ गया। सेकंड बॉक्स आपने y पुट किया था तो y की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, ट्वेल्व आ गई, ठीक है, यहां से आ गया। और z की वैल्यू आपके पास क्या आ गया, z is equal to twenty five आ गया। तो आई होप आपको ये सारी चीजें कैलकुलेट करके समझ में आ गया होगा कैसे किया, साइड चेंज किया, साइन चेंज किया और कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, अब यहीं तक करते हैं। बाकी जो क्वेश्चन नंबर सिक्स ऑनवर्ड है वो हम लोग करेंगे सेकंड पार्ट में, यानी कि अब आपको जो नेक्स्ट वीडियो देखनी है वो exercise 12.1 का सेकंड पार्ट देखना है, जिसके अंदर मैंने क्वेश्चन नंबर सिक्स ऑनवर्ड क्वेश्चन करवाए हुए हैं, ठीक है। तो चैनल पे नए हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन और प्रेस करो ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो जाए। और हाँ, जिन्होंने भी अभी तक इलेवन चैप्टर तक अलजेब्रा तक कोई भी वीडियो मिस कर दी है तो वो बच्चे देख सकते हैं आ, मेरे चैनल पे विजिट करके FRIENDS@PREPARATION पर। इसके साथ साथ सेकंड चैनल पे भी आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। और अगर आप मुझे चाहते हो कि भी सोशल मीडिया पे फॉलो करना चाहते हो तो ये इस आईडी से मुझे सर्च कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए bye bye, thanks for watching. Video को लाइक करना, अपने दोस्तों में से शेयर जरूर करना।